बहुत देर से आप लोग जो फ्री स्पीच फॉलो करते हैं, stand up so called stand up comedians को फॉलो करते हैं, ये केस बहुत चर्चा में चल रहा है। नाम है Munawar Faruqui, जिसने hindu Gods गॉडेसेस पे इनके हिसाब से, मैं पहले पूरी बात समझा रहा हूं, इनके हिसाब से जोक्स क्रैक किए थे। जो हिंदूज थे उनके हिसाब से, वहां पे जो सुन रहे थे उनके हिसाब से इन्होंने रिलीजन की इंसल्ट करी, हिंदू देवी देवताओं की इंसल्ट करी। तो ये दो वर्जन है, एक का वर्जन था जोक है, एक का वर्जन था इंसल्ट। ये तो हो गई न्यूट्रल एज इट इज दोनों पक्षों की बात। अब बताते हैं इसके बाद क्या हुआ। इनको अरेस्ट किया गया। अरेस्ट करने में पहली बात, सिर्फ Munawar Faruqui नहीं है, जबकि आपको एक बहुत बड़ी ऑडियंस और एक बहुत बड़े जो लोग हैं जो आर्टिकल्स लिख रहे हैं कि ये अरेस्ट गलत था, था गलत नहीं था उसकी बात पे भी आता हूं, पर ये अरेस्ट जो गलत था कह रहे हैं वो सिर्फ Munawar Faruqui का नाम ले रहे हैं और थोड़ा इसको एज यूजुअल एक रिलीजियस एंगल दे रहे हैं कि Munawar Faruqui जैसे आपको नाम ही दिखता है कि अपेरेंटली नाम से ही पता चल जाता है आपको कि he belongs to a Muslim religion. तो वो इस तरह दिखाने का हो रहा है कि एक मुस्लिम रिलीजन के व्यक्ति को Jail में भेजा गया। सटली बहुत जगह पे सजेस्ट किया, कहीं पे ट्वीट वीट में ब्लंटली भी किया होगा, पर सटली तो बहुत जगह किया है। पहला फैक्ट, ये सिर्फ Munawar Faruqui नहीं है, इसके अंदर और भी चार लोग हैं, नलिन यादव, एडविन एंथनी, प्रभाकर व्यास, प्रियम व्यास। और जैसे आप नाम सुन सकते हैं, अपेरेंटली ये हिंदू रिलीजन को भी बिलोंग करते हैं और एक अपेरेंटली मुझे नहीं पता क्या रिलीजन है, बट आप नाम सुन लीजिए तो अपने आप सुन सकते हैं। एक फारूकी है, एक यादव है, एक एंथनी है, दो व्यास हैं, तो पांच लोग हैं। ठीक है, तो ये किसी एक रिलीजन के लोगों को अरेस्ट नहीं किया गया है, ये फैक्ट से ही दिखता है। पहली बात। दूसरी बात जो मुझे लगी अजीब, मैं High court की जजमेंट पे भी आऊंगा कि Munawar Faruqui की बेल को रिजेक्ट, Munawar Faruqui नहीं, पांचों की बेल को रिजेक्ट किया गया है, सबको रिजेक्ट किया गया है, सब Jail में रहेंगे। क्यों रहेंगे Jail में, High court की ऑब्जर्वेशन भी बताऊंगा, पहले वो बताता हूं फिर आपको सेक्शन ऑफ लॉ बता देता हूं। High court ने रिजेक्ट करते हुए कहा है कि एविडेंस जो अब तक कलेक्ट हुआ है, और मैं हिंदी में बोल रहा हूं तो थोड़ी लूज ट्रांसलेशन है और मैं सिंपल भाषा में बोल रहा हूं। Honourable high court has obviously said the legal language and it is in English, तो मैं लूजली आपको हिंदी में बता रहा हूं क्योंकि ये हिंदी में करता हूं मैं। Outraging religious feelings of a class of citizen of India with deliberate intendments.
were made by the, मतलब कि जो धार्मिक भावनाएं हैं उसको डेलिबरेटली किया गया था, आघात किया गया था बाय जो लोग बेल मांग रहे थे, Munawar Faruqui वगैरह। द एविडेंस जो अभी तक कलेक्ट किया है, पब्लिक में आया है, वो दिखाता है under the garb of stand up comedy at a public place on commercial lines. Prima facie, prima facie legally आपको पता होना चाहिए, प्राथमिक दृष्टिकोण, ये फाइनल नहीं होता। जब अगर ट्रायल होता है तो जो ट्रायल कोर्ट है वो जिस भी कोर्ट में ट्रायल होता है वो ऐसा नहीं होगा कि High court ने बेल रिजेक्ट की तो वो मतलब कन्विक्शन भी हो जाएगी, ऐसा नहीं होता। ये प्राइमा फेसाया होता है कि प्राथमिक दृष्टिकोण से आगे जब एविडेंस आएगा तो कोर्ट डिसाइड करेगा, जो भी कोर्ट ट्रायल करता है। तो prima facie is very important to know legally कि ये इनिशियल व्यू है, बेस्ड ऑन इनिशियल थिंग्स, पूरा ट्रायल नहीं हुआ है। बट इनिशियल व्यू क्या है कोर्ट का? Scurrilous, disparaging utterances, outraging religious feelings of a class of citizens of India with deliberate intendments was made by the applicant. उन्होंने डिसमिस की एप्लीकेशन और इसके अंदर और भी बातें बोली, ये भी कि there is a specific specific assertion by complainants counsel कि एप्लीकेंट और को अक्यूज्डों ने outraging filthy jokes in social media deliberately against Hindu gods, Lord Shri Ram, Goddess Sita, hurting religion sentiments of Hindus for last 18 months, despite protest on social media platform, there is nothing on the record to contrary. Court ने बोला है जिसने कंप्लेंट की है उसने ये भी सामने लाया है कि ये 18 महीने से चल रहा था, 18 महीने से चल रहा था और केस नहीं हो क्रिमिनल, पर अब तो यूपी में केस भी है, पर लोग सोशल मीडिया पे प्रोटेस्ट कर रहे थे कि आप ये ये जो जोक्स कर रहे हो ये बहुत गलत है, हमारी फीलिंग्स को हर्ट कर रहे हैं। तो ये कंप्लेनेंट ने बात डाली है। कोर्ट ने इसको यस या नो नहीं किया है क्योंकि बेल एप्लीकेशन थी, पर कोर्ट ने बोला है कि जो बेल मांगने आए थे उन्होंने रिकॉर्ड पे कुछ कॉन्ट्ररी नहीं डाला है इस बात के कि हमने ऐसा नहीं किया था 18 महीने पहले। तो ये इंपॉर्टेंट बात है। फिर कोर्ट ने एंड में ऑब्जर्वेशंस दी हैं, वो तो मेरे ख्याल से ये केस छोड़ के आपको वैसे भी जाननी चाहिए कि हमारी कंट्री एक ब्यूटीफुल कंट्री है। ये मैं इंग्लिश में ही पढ़ देता हूँ because it's a very court ने एक जिसको बोलते हैं कंट्री uh, को डिस्क्राइब किया है ऑनरेबल जज ने और कंट्री के इथॉस को डिस्क्राइब किया ऑनरेबल जज ने, और इस केस को छोड़ के वैसे भी ये this is a good thing for every citizen to read. ये केस छोड़ दो, बेल दिया होता तब भी ये पढ़ना चाहिए, नहीं दिया तब भी ये पढ़ना चाहिए।
Before parting with the case, it is considered apposite to observe that our country is a beautiful country and sets an example of coexistence amid diversities, be it religion, language, cultural, geographical locations, to world at large. Mutual respect, faith, and trust among all citizens of India are basic tenets of coexistence in a welfare society governed by principle of law. और ऐसे ही आगे बोला है, आप प्लीज पढ़िएगा। अब आ जाते हैं दूसरी बातों पर। अपना व्यू भी देता हूं आपको, आपका व्यू भी लेता हूं। आप पहले बता दीजिए कि वो तीस, अ, अट्ठाईस या पच्चीस दिन से Jail में है और अब ये रिजेक्ट होने का मतलब है कि जल्दी Jail से, अ, बाहर भी नहीं आते, तो टाइम लगेगा अब तो। अब अगर कोर्ट देगा भी पेंडिंग ट्रायल, अब टाइम लगेगा क्योंकि High court के एक बार ही डिसमिस के बाद टाइम लगता है। तो आपके हिसाब से क्या तीस दिन से ऊपर भी Jail रहना चाहिए था? और अब ये डिसमिस हुआ तो अच्छा लंबा ऊपर ही रहेगा, मतलब कम नहीं होगा, ये जल्दी नहीं होगा, यूजली जल्दी नहीं होता अगर High court डिसमिस कर दे। तो आपके हिसाब से रहना चाहिए, नहीं रहना चाहिए, ये आप कमेंट करके जो देख रहे हो बता देना। मैं एक बात बोलता हूँ, जैसे मैंने आपको पहले भी बोला हुआ, मेरे व्यूज बहुत क्लियर है। मेरे हिसाब से अगर आप फ्री स्पीच को करते हैं तो मुझे ये बहुत क्यूरियस लगता है कि दो सेक्शंस हैं, और भी हैं, दो मुख्य सेक्शंस हैं जो किसी भी धर्म का मजाक उड़ाने पे आपको लीगल ट्रबल में डालते हैं। एक है सेक्शन 295 ए Indian पीनल कोड का, एक है सेक्शन 153। 295 ए की हेडिंग बोल देता हूं आपको, deliberate and malicious act intended to outrage religious feelings और any class by insulting its religion और रिलीजियस बिलीफ। आपके धार्मिक बिलीफ्स को इंसल्ट करने वाला अगर कोई काम करता है, एक्शन करता है, उसके लिए। और 153 ए प्रमोटिंग एनमिटी, मतलब दो ग्रुप्स के बीच में on grounds of religion, race, place of birth, residence, language etcetera etcetera, दो ग्रुप्स के बीच में एनिमिटी, नफरत, बैड फीलिंग प्रमोट करने वाला, ठीक है। तो जो लोग फ्रीडम ऑफ स्पीच मांगते हैं, और मैं आज से पांच सात साल पहले तो अपने आप को फ्रीडम ऑफ स्पीच का एब्सोल्यूट मानता था। मैं कहता था कि ये दो सेक्शन ही हटा दो, आप किसी भी धर्म पे फिर आप बोलते हैं तो वो ऑफेंस मोटा मोटा, और भी सेक्शंस हैं पर मोटे मोटे तौर पे नहीं रहता है। आपको फ्री स्पीच सोसाइटी चाहिए, uh, to a level like let's say US, आप किसी भी धर्म पे मजाक उड़ाओ। फिर जैसे एज बढ़ती है, मैंने देखा कि हमारी सिचुएशन हमारे देश की ऐसी है कि हमारे देश में रिलीजन ऐसा इंटेग्रल पार्ट ऑफ लाइफ है कि आप किसी भी धर्म का मत मजाक उड़ाओ। ये टिट फॉर टैट नहीं है, छोड़ दो tit for tat. With age I have realized and with time I have realized that, uh, ये जो, uh, कॉलेज में फ्री स्पीच यूएस स्टाइल है वो इंडिया में नहीं चलेगी। बट वन वे भी नहीं हो सकता।
सो, uh, मेरा मानना फिर मुझे लगा कि आप किसी भी धर्म का मजाक उड़ाना छोड़ दो, कुछ नहीं रखा। आप अगर आपको बोलना है आप बोलो ishkaran गलत है या कोई और गलत है जिस भी रिलीजन का है, उसके ऊपर व्यक्ति को बोलो, व्यक्ति की बात करके धर्म की बातें मत करो। मजाक भी उड़ाना है तो मत उड़ाओ। This is views which I have gone through in life. आपके कुछ और हो सकते हैं, क्योंकि किसी को भी क्यों आघात करना। और यहाँ पे वो नहीं है कि आप ह्यूमर को एक ह्यूमर की तरह, अगर वैसे तो ह्यूमर है नहीं है भी सेपरेट बात है, पर मैं इक्वालिटी की बात कर रहा हूँ। तो जहां मुझे दिखा, बहुत अजीब लगा मुझे कि सब समझदार हैं जो सपोर्ट कर रहे हैं Munawar Faruqui की बेल हो। और जैसे मैंने बोला, मेरे भी व्यूज इनिशियली आज से पांच साल पहले वाले यही होते, किसी के भी होते, कोई भी होता, मतलब किसी भी धर्म का होता, कोई भी बात होता, मेरे व्यूज फ्री स्पीच को लीन करते। अब मुझे लगता है, जो मुझे इंटरेस्टिंग लगता है, और आप भी देखना कि बहुत आर्टिकल्स छपे पहले तो Munawar Faruqui in jail, ये नहीं छपे कि चार पांच लोग हैं Jail में, जिसमें अपेरेंटली जो नाम है वो मैंने बता दिया आपको, यादव भी है, व्यास भी है, तो ये आपको नाम मैंने बता दिए हैं। पहले तो ये बात को हाइड कर दिया जाता है। और दूसरी बात, क्यों मैंने ऐसे आर्टिकल्स नहीं देखे जो कहते हैं 295 ए और 153 ए हटा दो। ये लोग जो बहुत सो कॉल्ड लिबरल्स होते हैं, ये समझते हैं बातों को, ये आर्टिकल्स लिखते हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं, इंडिया में भी लिखते हैं, इंटरनेशनली भी लिखते हैं। मेरे ज्ञान में तो ऐसे बहुत आर्टिकल्स नहीं आए जहां पे जो लोग बहुत फ्री स्पीच चाहते हैं वो कह देते हैं 295 ए हटा दो, 153 हटा दो, सब सबको जो बोलना है बोलो भाई, हमारी बहुत मैच्योर सोसाइटी है, किसी को फर्क नहीं पड़ेगा। जब मैंने ये देखा तो मैंने ट्वीट भी किया कि भाई हटा ही दो इन सेक्शंस को, क्या है, आप जिसको जो बोलना है बोल लो, अगर आपको लगता है कि ये ऑफेंस ही नहीं है किसी भी रिलीजन पे, बोल दो, खत्म बात। और एक्चुअली स्पीकिंग अगर हटा दोगे, मैं तो प्रो हूं उसके, ठीक है, अब, अब, अब आपको कोई गलत बोल रहा है आप उसको इग्नोर करो। As a human being now, as a citizen मैं प्रो नहीं हूं, एज अ लॉयर मैं प्रो हूं, दो अलग चीजें हैं, क्योंकि इक्वालिटी आ जाती है और फिर समाज को डिसाइड करने दो। पर ये वन वे ट्रैफिक कि आप एक व्यक्ति को बोलो, एक चीज को बोलो और आप बोलो कि ये लॉ भी रहेगा, क्यों रहेगा, फिर तो लॉ ही हटा दो। बट वो कोई नहीं बोलता। ये आपको सोचना चाहिए क्यों कोई 153 ए 295 ए हटाने को नहीं बोलता। वहां पे ही आपको सारी बातें समझ आ जाएंगी, वहीं पे आपको सब समझ आ जाएगा कि क्यों कोई 153 ए 295 ए हटाने को नहीं बोलता। हिस्ट्री पढ़िएगा, थोड़ा मैं काम दे देता हूं आपको, पढ़िएगा 295 ए कि जेनेसिस क्या है, कैसे कानून में आया, क्यों आया, ये सब पढ़िए, आप सब समझ जाएंगे कि क्या हो रहा है। एंड लास्टली इतना ही बोलूंगा कि आप सबके कमेंट्स जरूर करिएगा कि आपके हिसाब से Jail में रखना चाहिए था या नहीं रखना चाहिए था। बेल डिसमिस, वैसे तो court decides as per law, आपके ओपिनियन से नहीं होता, ये ओपिनियन मैं अपने लिए मांग रहा हूं कि I want to सी आप सबके क्या व्यूज हैं इस इशू के ऊपर। Thank you.